जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Him info centre पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हिमाचल पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट करने जा रहे हैं, जो कि लिया गया है नवीनतम संस्करण अभ्यास किट से, जिसमें रहेंगे 16 क्वेश्चंस। तो आगे के जो वीडियो आएंगे उसमें भी 16 क्वेश्चंस का ही हम सीरीज़ लेकर आएंगे। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, HP police constable written exam 2024 के लिए हिंदी मॉक टेस्ट करेंगे आज हम, जिसमें 16 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ लिए गए हैं, जो कि लिए गए हैं HP police constable latest version practice kit से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन में निर्देश है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों के लिए उपयुक्त विकल्प चुनिए। तो नीचे मुहावरे या लोकोक्ति जो भी आपको दिया गया होगा, आपने उपयुक्त विकल्प ऑप्शंस में से चूज़ करना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, आंख का पानी ढल जाना मुहावरे का अर्थ है निर्लज हो जाना, बुढ़ापा आ जाना, प्रिय व्यक्ति का बिछुड़ जाना या देखने की ताकत कमज़ोर पड़ना। तो बताना है इसका सही आंसर कौन सा विकल्प होगा। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए निर्लज हो जाना, आंख का पानी ढल जाना यानी निर्लज हो जाना, इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थाली का बैंगन मुहावरे का अर्थ है। तो थाली का बैंगन ये मुहावरा है, इसका क्या अर्थ होता है? अस्थिर विचार वाला, बहुत चतुर होना, एकमात्र सहारा या ललचाना। तो बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा अस्थिर विचार वाला। Option A is the right answer. अस्थिर विचार वाला यानी कि सिद्धांतहीन व्यक्ति, जिसके कोई सिद्धांत नहीं है, जो अपनी बात पर अडिग नहीं रहता है, ठीक है। तो option A is the right answer. Next question is, जो सुना हुआ ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए, ठीक है। ये वाक्य दिया गया है, जो सुना हुआ ना हो, नीचे दिए गए ऑप्शंस में से आपने कोई शब्द चुनना है जो इसको सार्थक करता हो, ठीक है। तो जो सुना हुआ ना हो, अलोकज्ञ, अश्रव्य, आश्रव्य, अनादि। तो बताना है आपने जो सुना हुआ ना हो मतलब श्रव्य होता है सुना हुआ, तो जो सुना हुआ नहीं है वो क्या हुआ? अश्रव्य। Option B is the right answer, ठीक है। तो भाषा को सुंदर और आकर्षक और प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग किया जाता है, तो वह वाक्यांश के लिए एक शब्द कहलाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके एग्जाम में ज़रूर आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, जो व्यर्थ का व्यय करता हो के लिए एक शब्द बताइए। अधिसूचना, अद्वितीय, अपव्ययी या अकिंचन। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? तो दोस्तों अपव्ययी इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है, ठीक है। मितव्ययी होता है जो कम खर्च करता हो, और जो व्यर्थ का खर्च करता हो वो हो गया अपव्ययी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो त्यागने योग्य हो के लिए एक शब्द बताइए। जो त्यागने योग्य हो, त्याज्य, असहाय, निर्निमेष या निरामिष। तो बताना है इसके लिए एक शब्द क्या रहेगा। Option A is the right answer, त्याज्य, ठीक है। त्याज्य होता है जो त्यागने योग्य हो।
तो दीपक शब्द के लिए उचित पर्यायवाची युग्म का चयन करें। तो ये आपको नीचे कुछ युग्म दिए गए हैं, इनमें से जो सही युग्म होगा उसका आपने चयन करना है, मतलब पर्यायवाची दिए गए हैं। प्रदीप, दिया दीप, दिन वासर दिवस, खल पामर दुष्ट, सुरदेव अमर। तो दीपक के लिए सही पर्यायवाची शब्द क्या हुआ? प्रदीप, दिया दीप। तो कुछ क्वेश्चन जो हैं वो आसान भी आते हैं, ऐसा नहीं कि सभी क्वेश्चन आपको टफ ही आएंगे, तो कुछ आसान क्वेश्चन भी रहते हैं बीच में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरि का पर्यायवाची शब्द क्या है? बताना है आपने। मित्र, शत्रु, अभद्र या कठोर। तो बताना है इसका सही आंसर क्या रहेगा। तो दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा आपका शत्रु, ऑप्शन बी। अरि क्या होता है? शत्रु। तो इसके और अगर पर्यायवाची शब्द आपको बताऊं तो बैरी, दुश्मन, विरोधी इत्यादि भी इसके पर्यायवाची शब्द हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। तो रिक्त स्थान क्या है? योद्धा ने बहादुरी के साथ रिक्त स्थान की। तो रिक्त स्थान के स्थान पे क्या आएगा? लड़ाई, लिखाई, पढ़ाई, धुलाई। तो योद्धा एक क्या करेगा? लड़ाई करेगा। तो लड़ाई, योद्धा ने बहादुरी के साथ लड़ाई की। Option A is the right answer, क्योंकि अन्य विकल्प असंगत हैं। वाक्य के अनुसार रिक्त स्थान की पूर्ति हेतु जो है वो यहाँ पे लड़ाई ही सही विकल्प रहेगा। Option A is the right answer. तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में तीन वाक्यांश दिए गए हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में तीन वाक्यांश दिए गए हैं, त्रुटि वाले वाक्यांश को चुनना है आपने, उसके अनुरूप ए बी सी पर चिन्ह लगाना है, ठीक है। अगर कोई त्रुटि नहीं है तो डी को चूज करना है। तो बताना है आपने, हमारी दुग्धशाला में शुद्ध गाय का घी बिकता है, मिलावट सिद्ध करने पर पाँच हज़ार का पुरस्कार प्राप्त करें। तो बताना है इसमें से त्रुटि किस वाक्य में है, तीनों में से, या नहीं है, अगर है तो किस में है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए, हमारी दुग्धशाला में शुद्ध गाय का घी बिकता है। तो शुद्ध गाय नहीं होगा, यहाँ पर होगा गाय का शुद्ध घी बिकता है, ठीक है। हमारी दुग्धशाला में गाय का शुद्ध घी बिकता है, ऐसे होगा ये वाक्य। तो ऑप्शन ए त्रुटि वाला वाक्य हुआ, is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर टेन, दैत्य प्लस अरि, ये संधि विच्छेद दिया गया है, इसका सही संधि शब्द आपने चूज करना है, चारों में से कौन सा होगा? दैत्य अरि, दैत्वरी, दैत्यारी या दैत्वारिया। तो कौन सा ऑप्शन सही आंसर रहेगा? तो दोस्तों संधि विच्छेद जो आपको दैत्य प्लस अरि दिया गया है, इसका जो सही संधि शब्द होगा वो दैत्यारी होगा। Option C is the right answer होगा इसका। दैत्यारी क्या है? शेष जो विकल्प हैं वो त्रुटिपूर्ण हैं, ठीक है। तो दैत्यारी इसका सही आंसर होगा। दैत्य प्लस अरि, अ प्लस अ मिलकर क्या बना है? आ, ठीक है। तो यहाँ अ और अ के मेल से आ बना है, दीर्घ स्वर संधि में आता है ये, ठीक है। तो दीर्घ स्वर संधि में ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ के साथ ह्रस्व या दीर्घ अ ई उ का मेल होने पर आ ई उ बड़े वाले, ठीक है, ओ हो जाता है, ठीक है, ये हो जाता है। अतः विकल्प सी जो है वो सही है, ठीक है। दैत्य प्लस अरि, अ प्लस अ is equal to आ।
तो दीर्घ स्वर संधि है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी डैश संज्ञा है। तो कौन सी संज्ञा है आपने बताना है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक या नामवाचक। तो दोस्तों नदी एक जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है, ऑप्शन बी होगा इसका सही जवाब। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं, ज्ञान करवाते हैं, उन शब्दों को क्या कहा जाता है? जातिवाचक संज्ञा। यानी कि जो जातिवाचक संज्ञा शब्दों से एक जाति के अंतर्गत आने वाले सभी व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों का बोध करवाते हैं, ठीक है। जैसे कि वस्तु, आपको बता दूं, मोबाइल, टीवी, कंप्यूटर, पुस्तक, ये सभी क्या हैं? वस्तुएं हैं, ठीक है, ये वस्तुओं का बोध करा रहे हैं। स्थान का बोध जैसे गांव, स्कूल, शहर, बगीचा, ये स्थान का बोध करवाते हैं। और प्राणियों का बोध क्या करवा रहा है? आदमी, जानवर, पशु, पक्षी, ठीक है, ये क्या है? प्राणी। तो इस तरह से ये जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। तो, तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भवन शब्द में कौन सी संधि होगी? गुण संधि, दीर्घ संधि, अयादि संधि, विसर्ग संधि, ठीक है। तो भवन का पहले संधि विच्छेद आपको बता दूं तो क्या होता है? भव प्लस अन, ठीक है, ये होता है इसका संधि विच्छेद। तो यहां पर भो प्लस अन भवन बना, ठीक है। तो अब, अब शब्द बना ना भव, तो इसमें अयादि संधि होगी। Option C is the right answer. तो अयादि संधि की परिभाषा क्या है वैसे? जब ए, ए, ओ, औ के बाद कोई विजातीय स्वर आए तो वह क्रमशः अय, आय, अब, आब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब हो गया, जैसे ए प्लस अ, अय हो, अय हो गया, शे प्लस अन शयन हो गया, ओ प्लस ई अभी हो गया, गो प्लस ईश गबीश हो गया, ठीक है। इस तरह से अयादि संधि के उदाहरण, अयादि संधि होगी इसमें। Option C is the right answer. Next question है, प्रश्न में सही वर्तनी चुनिए। तो भास्कर, भाषाक्री, भास्कर, भास्कर, तो ऑप्शन कौन सा सही आंसर होगा? तो Bhaskar, option A is the right answer, ठीक है। भास्कर का अर्थ क्या होता है? सूर्य। जैसे कि श्याम ने भास्कर की ऊर्जा की तरह प्रभावशाली कार्य किया था, ठीक है। तो भास्कर सूर्य हुआ इसका अर्थ, तो Bhaskar is the right answer, option A. Next question है, इसमें भी सही वर्तनी आपने चुननी है। मंत्रमंडल, मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन डी इसमें सही वर्तनी है, मंत्रिमंडल, ठीक है। मंत्रिमंडल का अर्थ क्या हुआ? राज्य के मंत्रियों का वर्ग जो होता है, ठीक है, जैसे कि केंद्रीय मंत्रिमंडल, इस तरह से मंत्रिमंडल। Option D is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कक्षा, जूती, भरणी, पानी, ठीक है। तो बताना है कौन सा शब्द जो है वो स्त्रीलिंग नहीं है। तो कक्षा, जूती, भरणी तीनों क्या हैं? स्त्रीलिंग हैं, और पानी जो है वो स्त्रीलिंग नहीं है। Option D is the right answer, ठीक है। जिस संज्ञा शब्द से व्यक्ति की जाति का पता चलता है उसे लिंग कहते हैं। इससे यह पता चलता है कि वह पुरुष जाति का है या स्त्री जाति का। तो हिंदी में इसके दो भेद होते हैं, पता होगा आपको कौन कौन से, पुल्लिंग पुल्लिंग कौन, पुल्लिंग क्या होता है? जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का पता चलता है वो पुल्लिंग होते हैं, और स्त्रीलिंग जिन संज्ञा शब्दों से स्त्री जाति का पता चलता है वो स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी पानी राइट आंसर होगा इसका, ये स्त्रीलिंग नहीं है। नेक्स्ट है, और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा हिंदी का। वचन की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म सुमेलित नहीं है? बात बातें, लता लतें, गाय गायें, बहन बहनें। तो बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो वचन की दृष्टि से, ठीक है, एक वचन बहुवचन है यहाँ पे, ठीक है, बात एक वचन है, बातें बहुत सारी बातें बहुवचन हो गया। तो लता लतें, तो लतें नहीं होता, लताएं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसमें त्रुटि है, ये गलत है। बाकी गाय का गायें, बहन का बहनें, ये हो गया, ठीक है। तो वचन की दृष्टि से जो है वो बी ऑप्शन जो है वो युग्म सुमेलित नहीं है, लता लतें ये गलत है, लता लताएं होगा। Option B is the right answer. तो दोस्तों इस तरह से हमारा आज का ये हिंदी का मॉक टेस्ट यहीं पर समाप्त होता है। इस मॉक टेस्ट को लिया गया था जो नवीनतम अभ्यास संस्करण किट है हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की, उसमें से लिया गया है। इसमें टोटल आपको जो है 25 से 30 प्रैक्टिस टेस्ट भी दिए गए हैं, तो उनमें से ही आपको ये क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको आपके एग्जाम में पक्का ये क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आप हल्के में मत लेना, ठीक है। तो इस तरह से आज का हमारा ये मॉक टेस्ट कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप सुजेस्ट करते रहिए हमारे कम्युनिटी पोस्ट के ज़रिए कि आपको कौन सा वीडियो किस मॉक टेस्ट के किस विषय के ऊपर चाहिए, ठीक है। तो हम वहाँ पर ऑप्शन देते हैं, आप वहाँ पे ऑप्शन को चूज़ करके हमें बता सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि किसी अन्य की भी हेल्प हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।